हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। daily read book में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग static gk का सेट नंबर फोर का प्रैक्टिस करेंगे, वो भी व्याख्या सहित। इस वीडियो की शुरुआत सेट नंबर थ्री के रिकैप से करते हैं। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी हरभजन सिंह द वॉल नहीं होगा। हरभजन सिंह के उपनाम टर्बनेटर हैं, द टर्बनेटर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, पायली एक्सप्रेस के नाम से जानी जाती है। पायली एक्सप्रेस के नाम से पीटी उषा जानी जाती है, ऑप्शन सी सही है। निम्नलिखित स्थानों में से कौन कहाँ शोम्पेन जनजाति पाई जाती है? सही जवाब होगा निकोबार द्वीप समूह में। निकोबार द्वीप समूह में शोम्पेन जनजाति पाई जाती है। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी का लिंगानुपात कितना है? सही जवाब होगा दस सौ सैंतीस, ऑप्शन सी सही है। अब है अगला, सूची वन को सूची दो से सुमेलित करना है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी एक का दो, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी, रियो शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बिरानवे, क्योटो शिखर वार्ता उन्नीस सौ संतानवे और सतत विकास सम्मेलन 2002। अगला प्रश्न है, आनंद वन स्थापित करने के लिए कौन सा विख्यात है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी, बाबा आमटे। सातवां क्वेश्चन है, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी। सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी सत्रह सौ चौरासी में। फाइव जी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश है। सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी दक्षिण कोरिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान, निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़िए। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी एक और तीन सही है। प्रतिवर्ष आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। दस दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री बंदरगाह और तेल परिष्करण केंद्र दोनों हैं? सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी मंगलुरु, हल्दिया और विशाखापत्तनम। अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ तिथि है, दूसरा तरफ है दिवस। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, यानी विश्व पर्यटन दिवस सत्ताईस सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस इक्कीस सितंबर, विश्व ओजोन दिवस सोलह सितंबर, हिंदी दिवस चौदह सितंबर। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बारह, गुल ए नगमा पुस्तक के लेखक हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी फिराक गोरखपुरी। गुल ए नगमा पुस्तक के लेखक हैं फिराक गोरखपुरी। अगला प्रश्न है, शराबबंदी लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य है। शराबबंदी लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य है गुजरात। ऑप्शन ए सही है। एस्कोप किसका संक्षिप्त रूप है? सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी standing conference of public enterprises. Question number पंद्रह है, सामरिक शस्त्र न्यूनीकरण संधि किनके बीच की संधि है? सही जवाब होगा यूएसए और रूस। अगला प्रश्न है, एशियाई खेलों का आयोजन करने का सुझाव पहले डैश में किया गया था। सही जवाब होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतालीस में एशियाई देश सम्मेलन नई दिल्ली। अगला प्रश्न है, लोसुंग त्यौहार कहाँ लोकप्रिय है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी सिक्किम में। चंडीगढ़ के रॉक गार्डन का विकास किसने किया था? सही जवाब होगा नेकचंद। नवंबर में भारत का कौन सा राज्य संगाई महोत्सव मनाता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी मणिपुर। अगला प्रश्न है, कौन सी दो टीमों ने पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेला? सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया। अब सेट नंबर फोर का प्रैक्टिस व्याख्या सहित करेंगे और अंत में एक बार रिवीजन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक। पहला प्रश्न है, पाकिस्तान की हकीकत पुस्तक के लेखक हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन है सतीश वर्मा, मिहिर बोस, बिल क्लिंटन या रामचंद्र गुहा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी सतीश वर्मा। पाकिस्तान की हकीकत से रूबरू पुस्तक के लेखक सतीश वर्मा हैं। द नाइन वेव्स नामक पुस्तक के लेखक मिहिर बोस हैं। यूएसए यूएसए के पूर्व राष्ट्रपति रहे बिल क्लिंटन के द्वारा रचित प्रसिद्ध पुस्तक बिटवीन होप एंड हिस्टोरी है। द ग्रेट ट्रेजेडी पुस्तक के लेखक जेड ए भुट्टो हैं। मदर पुस्तक के लेखक मैक्सिम गोर्की हैं। ऑन कॉन्ट्राडिक्शन पुस्तक के लेखक माओ तसे तुंग हैं। अब है क्वेश्चन नंबर टू, सुमेलित करना है। एक तरफ तिथि है और दूसरी तरफ दिवस दिया हुआ है। 26 जनवरी भारत का गणतंत्र दिवस, 30 जनवरी शहीद दिवस, 1 फरवरी तटरक्षक दिवस और 4 फरवरी विश्व कैंसर दिवस। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए।
26 जनवरी को भारतीय गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है। 1 फरवरी को तटरक्षक दिवस मनाया जाता है। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। 30 जनवरी को ही कुष्ठ निवारण दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क एवं उत्पाद दिवस भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 3, चित्तान वशल गुफा चित्रकलाएं डैश में स्थित हैं और डैश से संबंधित हैं। ऑप्शन है तमिलनाडु बौद्ध धर्म, केरल जैन धर्म, केरल बौद्ध धर्म या तमिलनाडु जैन धर्म। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी चित चित्तानवशल गुफा चित्रकलाएं तमिलनाडु में स्थित हैं और यह जैन धर्म से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 4, एक तरफ है टेनिस खिलाड़ी और दूसरी तरफ देश, मिलान करना है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, गलत दिया हुआ। इसका व्याख्या पहले देखते हैं। जस्टिन हेनिन हॉर्डेन बेल्जियम के पेशेवर महिला टेनिस खिलाड़ी हैं। किम क्लिस्टर्स भी बेल्जियम की पेशेवर महिला टेनिस खिलाड़ी हैं। टिम हैनमैन इंग्लैंड के पेशेवर सेवानिवृत्त टेनिस खिलाड़ी हैं। एंडी रॉडिक अमेरिका के पूर्व पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 5, भारत के पड़ोस में घोड़े की नाल जैसे आकार वाला मूंगे का द्वीप समूह है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन, पहले ऑप्शन को देख लेते हैं। ऑप्शन है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, मालद्वीप, लक्षद्वीप या श्रीलंका। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी यानी लक्षद्वीप। भारत के पड़ोस में घोड़े की नाल जैसे आकार वाला मूंगे का द्वीप समूह लक्षद्वीप है। लक्षद्वीप का आकार वलयाकार ये या एटॉल है। लक्षद्वीप प्रवाल भित्ति से निर्मित द्वीप है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को मरकत द्वीप भी कहते हैं। विश्व के मानचित्र पर श्रीलंका की आकृति नारियल की तरह दिखाई देता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 6, जरांज देलाराम सड़क के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? कथन है, यह अफगानिस्तान में है, इसे सीमा सड़क संगठन द्वारा बनाया गया है, इससे अफगानिस्तान के यातायात और व्यापार में वृद्धि होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन है केवल तीन, एक और तीन, एक दो तीन या केवल दो। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी यानी एक दो तीन, यानी तीनों कथन सही हैं। जरांज देलाराम राजमार्ग ईरान को अफगानिस्तान से जोड़ता है। इस राजमार्ग का निर्माण सीमा सड़क संगठन द्वारा लगभग 600 करोड़ रुपये की लागत से किया गया। इस राजमार्ग का निर्माण कार्य 2005 में शुरू हुआ तथा 2009 में इसे पब्लिक के लिए खोल दिया गया। इस राजमार्ग की लंबाई 218 किलोमीटर है। जरांज देलाराम सड़क को इंडिया अफगानिस्तान फ्रेंडशिप डैम या सलमा डैम भी कहा जाता है। भारत के द्वारा ही अफगानिस्तान में सहतूत बांध का निर्माण किया जा रहा है। सहतूत बांध को ही लालंदर बांध कहा जाता है। अब है क्वेश्चन नंबर सेवन, लंबी पूंछ वाले मकाक बंदर कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन है सिलिकॉन वैली, शांत घाटी, मेडागास्कर या अंटार्कटिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी शांत घाटी। लंबी पूंछ वाले मकाक बंदर शांत घाटी में पाए जाते हैं। शांत घाटी या साइलेंट वैली केरल राज्य में स्थित है। भारत में सिलिकॉन वैली कर्नाटक में तथा विश्व में अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित है। अंटार्कटिका को श्वेत महाद्वीप, बर्फीला महाद्वीप एवं विज्ञान को समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। अंटार्कटिका महाद्वीप पेंगुइन पक्षी हेतु प्रसिद्ध है। मेडागास्कर अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी अंतानानारिवो है। अब है question number eight. Question number eight है, गुआम द्वीप पर स्थित देश का प्रशासनिक नियंत्रण है। ऑप्शन है फ्रांस, अमेरिका, डेनमार्क या कनाडा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी अमेरिका का। गुआम द्वीप पर अमेरिका का प्रशासनिक नियंत्रण है। गुआम 1950 में आधिकारिक तौर पर अमेरिका का हिस्सा बना है। गुआम में अमेरिकी नेवी का एक बेस है। गुआम द्वीप प्रशांत महासागर के दक्षिणी क्षेत्र में स्थित है। विश्व के सबसे बड़े द्वीप ग्रीनलैंड पर डेनमार्क का प्रशासनिक नियंत्रण है। अब है क्वेश्चन नंबर नाइन, गरीबों की कथकली किस नृत्य को कहा जाता है? ऑप्शन है चाक्यार कुंत, कुडियाट्टम, ओट्टनतुल या मोहिनीअट्टम। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी यानी ओट्टनतुल। गरीबों की कथकली ओट्टनतुल नृत्य को कहा जाता है। चकियार कुथु एकल नृत्य है जिसमें कलाकार स्वयं को सांप की भांति प्रस्तुत करता है। मोहिनीअट्टम केरल का शास्त्रीय नृत्य है। केरल में अच्छी फसल की खुशी मनाने के लिए कई कोट्टी कली नृत्य पुरुषों एवं स्त्रियों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। कथकली केरल का शास्त्रीय नृत्य है। कालबेलिया, गणगौर, घूमर आदि राजस्थान के लोक नृत्य हैं। अब है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित वर्षों में से किस वर्ष में बीएसएनएल की स्थापना हुई थी? बीएसएनएल की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 2000 में, 2001 में, 2002 में या 2003 में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी 2000 में। वर्ष 2000 में बीएसएनएल की स्थापना हुई थी। बीएसएनएल का पूर्ण रूप है भारत संचार निगम लिमिटेड। बीएसएनएल एक सार्वजनिक संचार कंपनी है। बीएसएनएल का मुख्यालय नई दिल्ली में है। बीएसएनएल भारत का सबसे पुराना संचार सेवा प्रदाता है। एमटीएनएल का पूर्ण रूप है महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड। एमटीएनएल की स्थापना 1 अप्रैल 1986 को हुई थी। एमटीएनएल का मुख्यालय नई दिल्ली में है। अब है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जर्मन साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है काउंट बिस्मार्क, हिटलर या कार्ल मार्क्स या मोल्टन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी काउंट बिस्मार्क। जर्मन साम्राज्य की स्थापना काउंट बिस्मार्क ने की थी। काउंट बिस्मार्क ने 1871 में एकीकृत जर्मन साम्राज्य की स्थापना की थी। जर्मनी में राष्ट्रीय आंदोलन का प्रारंभ प्रशा से हुआ था। प्रारंभिक अवस्था में बिस्मार्क उदारवादी विचारधारा का कट्टर विरोधी था एवं प्रजातंत्र में उसकी कोई आस्था नहीं थी। जर्मनी में आर्थिक राष्ट्रवाद का जनक फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। हिटलर जर्मनी का शासक था। अब है क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित युग में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन है एपिको आंदोलन, पी हेगड़े, चिपको आंदोलन, एस एल बहुगुणा, नर्मदा बचाओ आंदोलन, मेधा पाटेकर या शांत घाटी आंदोलन, बाबा आमटे। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी शांत घाटी आंदोलन, बाबा आमटे, ये सुमेलित नहीं है।
इसकी व्याख्या देखते हैं। शांत घाटी आंदोलन बाबा आमटे सुमेलित नहीं है। शांत घाटी आंदोलन की नेतृत्वकर्ता सुगाथा कुमारी थी। बाबा आमटे का संबंध आनंदवन आश्रम से है, जो कुष्ठ रोगियों के लिए समर्पित है। एपकी एपिको आंदोलन उन्नीस सौ तिरासी में कर्नाटक में पांडु रंग हेगड़े के नेतृत्व में हुआ था, जो पर्यावरण संरक्षण आंदोलन था। सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट के नेतृत्व में वृक्षों की कटाई को रोकने का आंदोलन चिपको आंदोलन शुरू हुआ था। भारत आसियान का सदस्य नहीं है। ये दूसरा प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर तेरह अब देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक आसियान का सदस्य नहीं है? ऑप्शन है म्यांमार, भारत, लाओस या मलेशिया। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी भारत। भारत आसियान का सदस्य नहीं है। आसियान का पूर्ण रूप है association of southern Asian nation. 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक घोषणा या आसियान घोषणा के से आसियान की स्थापना हुई। इसका मुख्यालय जकार्ता में है और इसके 10 देश हैं Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, malaria, Malaysia, sorry Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand एवं वियतनाम। आसियान का आदर्श वाक्य है एक दृष्टि, एक पहचान, एक समुदाय। अब है क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत भारती के लेखक कौन है? ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा या रामधारी सिंह दिनकर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी मैथिली शरण गुप्त। भारत भारती के लेखक मैथिली शरण गुप्त हैं। यह रचना देश प्रेम की से ओत-पोत ओत-प्रोत कविताओं से संबंधित है। कुकुरमुत्ता, बिलसेर, बकरीहा, निरुपमा इत्यादि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचनाएं हैं। महादेवी वर्मा को उनकी रचना यामा हेतु उन्नीस सौ बिरासी में ज्ञानपीठ पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। रश्मि रथी, उर्वशी, संस्कृति के चार अध्याय इत्यादि दिनकर की रचनाएं हैं। चिदम्बरा नामक पुस्तक के लेखक सुमित्रा नंदन पंत हैं। दुर्लभ बंधु तीन प्रश्न भारतेंदु संचयन नामक पुस्तक के लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। अब है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, धर्म की उन्नति के क्षेत्र में सराहनीय प्रयास हेतु कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? ऑप्शन है टेम्पलटन पुरस्कार, कलिंग पुरस्कार, गोल्डन बियर पुरस्कार या ग्लोबल 500 पुरस्कार।
तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी टेम्पल्टन पुरस्कार। धर्म के उन्नति के क्षेत्र में सराहनीय प्रयास हेतु टेम्पल्टन पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 1972 में सर जॉन टेम्पल्टन द्वारा की गई थी। यूनेस्को द्वारा विज्ञान संचार के क्षेत्र में अभूतपूर्व योगदान हेतु कलिंग पुरस्कार दिया जाता है। गोल्डन बियर पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। ग्लोबल 500 पुरस्कार पर्यावरण प्रति रक्षा हेतु दिया जाता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 16, गोवा में स्थित मशहूर चर्च का नाम क्या है जहां सेंट फ्रांसिस जेवियर का पार्थिव शरीर रखा गया है और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में भी है? ऑप्शन है बोम जीसस का बासिलिका, हमारी माउंट लेडी, यीशु का पवित्र हृदय या सेंट मैरी बासिलिका। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बोम जीसस का बसिलिका। गोवा में स्थित मशहूर चर्च का नाम बोम जीसस की बसिलिका है जहां सेंट फ्रांसिस का पार्थिव शरीर रखा गया है और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में भी शामिल है। सेंट फ्रांसिस जेवियर के पार्थिव शरीर को कांच के एक ताबूत में रखा गया है जो हर 10 साल में दर्शन के लिए रखी जाती है। सेंट फ्रांसिस जेवियर स्पेन के ईसाई मिशनरी थे। सेंट मैरी बेसिलिका बेंगलुरु में स्थित कैथोलिक चर्च है। अब है क्वेश्चन नंबर 17, कन्फ्यूशियस कौन था? ऑप्शन है तिब्बत का एक प्रधान रसोइया, चीनी एक चीनी दार्शनिक, चीन में बसंत और शरद ऋतु का एक प्रसिद्ध चित्रकार या कोरिया संत। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी एक चीनी दार्शनिक। कन्फ्यूशियस एक चीनी दार्शनिक था। कन्फ्यूशियस के दर्शन को मानने वाले कन्फ्यूशियसवाद धर्म के समर्थक कहलाते हैं। कन्फ्यूशियसवाद शांति, न्याय एवं मानवता के लिए प्रेम पर जोर देती है। The classic of challenge changes, the classics of documents, the classic of poetry, the Analects इत्यादि इस धर्म के पवित्र पवित्र ग्रंथ हैं। हिंदू धर्म का पवित्रतम ग्रंथ श्रीमद् भगवत गीता है। मुस्लिम धर्म का पवित्रतम ग्रंथ कुरान है। अब है क्वेश्चन नंबर 18, गोल्डन रॉक पैगोडा किस देश में स्थित है? ऑप्शन है श्रीलंका, म्यांमार, नेपाल या चीन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी म्यांमार। टेनिस बोर्ड में पहले इसकी व्याख्या देखते हैं। गोल्डन रॉक पैगोडा म्यांमार में है। पौराणिक कथा के अनुसार यह भगवान बुद्ध के बालों से घिरा हुआ है। श्रीलंका में बौद्ध धर्म से संबंधित दाम्बुला गुफा मंदिर, गल विहार, मिंटेल शिखर, तूत का मंदिर इत्यादि प्रसिद्ध स्थान है। गौतम बुद्ध की जन्मस्थली लुम्बिनी नेपाल में ही स्थित है। बुद्ध की स्प्रिंग टेम्पल प्रतिमा चीन में स्थित है। अब है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, टेनिस में हार्ड कोर्ट वह कोर्ट होता है जिसकी डैश से बनी होती है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन है कंक्रीट, मिट्टी, घास या कारपेट। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी कंक्रीट। टेनिस में हार्ड कोर्ट वह कोर्ट होता है जिसकी सतह कंक्रीट से बनी होती है। हार्ड कोर्ट कंक्रीट अथवा असफॉल्ट से बनी होती है तथा इसे एक्राइलिक मटेरियल से ढांका जाता है। फ्रेंच ओपन मिट्टी पर खेला जाता है। विंबलडन घास के मैदान पर खेला जाता है। अष्टापू नामक खेल कारपेट पर खेला जाता है। ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट का क्रम है Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। स्पेन के टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल को लाल बजरी का बादशाह कहा जाता है। अब है क्वेश्चन नंबर बीस यानी अंतिमा प्रश्न, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन है अग्नि, नाग, कोबरा या तूफान। तो इसका सही जवाब होगा नाग। तीसरी पीढ़ी के एंटी टैंक मिसाइल का नाम नाग है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ ने सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। नाग की मारक क्षमता जमीन से चार किलोमीटर तथा हेलीकॉप्टर से पाँच किलोमीटर है। यह पूर्ण रूपेण स्वदेशी मिसाइल है। इसका नाम बदलकर अब ध्रुवास्त्र मिसाइल रखा गया है। अग्नि सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। यह इंफ्रारेड इमेजिंग सिस्टम से युक्त मिसाइल है। इस कारण इनसे अंधेरे में भी अचूक निशाना लगाया जा सकता है। अब है अति महत्वपूर्ण बिंदु, तो गौर से सुनिए अति महत्वपूर्ण बिंदु को। गांधी बिफोर इंडिया एवं इंडिया आफ्टर गांधी पुस्तक के लेखक रामचंद्र गुहा है। पुलियार माला जैन मंदिर केरल में वायनाड जिला में स्थित है। नाइन डिग्री चैनल लक्षद्वीप को मिनिकॉय से अलग करता है। सांद घाटी बचाओ आंदोलन की नेतृत्व नेतृत्वकर्ता सुगाथा कुमारी थी। बैफिन द्वीप पर कनाडा का नियंत्रण स्थापित है। कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवाद का जनक कहा जाता है। मेधा पाटेकर को नर्मदा बचाओ अभियान के लिए के जरिए मर्यादा सॉरी नर्मदा नदी पर निर्माणाधीन बांध परियोजना का विरोध किया। ग्लोबल 500 पुरस्कार को पर्यावरण का ऑस्कर पुरस्कार कहा जाता है। गोल्डन रॉक पैगोडा करीब 25 फीट ऊंचा एक भारी भरकम पत्थर है जो एक दूसरे के ढाल पर टिका हुआ है। ऑस्ट्रेलियन ओपन एवं यूएस ओपन हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। एंटी टैंक मिसाइल नाग दागो और भूल जाओ की तकनीक पर आधारित है। अब वीडियो को समाप्त करने से पहले एक बार स्पीड में रिवीजन करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, पाकिस्तान की हकीकत पुस्तक के लेखक हैं। इसका सही जवाब होगा option A Satish Verma. Question number दो है, सुमेलित कीजिए। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी 26 जनवरी भारत का गणतंत्र दिवस, 30 जनवरी शहीद दिवस, 1 फरवरी तटरक्षक दिवस, 4 फरवरी विश्व कैंसर दिवस। क्वेश्चन नंबर तीन, चित्तानवसल गुफा चित्रशालाएँ चित्रकलाएं डैश में स्थित हैं और डैश से संबंधित हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी चित्तानवसल गुफा चित्रकलाएं तमिलनाडु में स्थित है और जैन धर्म से संबंधित है। अगला प्रश्न है, यह भी मिलान करना है टेनिस खिलाड़ी और देश, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारत के पड़ोस में घोड़े की नाल जैसे आकार वाला मूंगे का द्वीप स्थित है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी लक्षद्वीप। अगला प्रश्न है, जरांज देलाराम सड़क के किनारे में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है? यह अफगानिस्तान में है, इसे सीमा सड़क संगठन द्वारा बनाया गया है, इससे अफगानिस्तान के यातायात और व्यापार में वृद्धि हुआ है। इसका सही जवाब होगा एक और एक दो तीन, तीनों सही है। लंबी पूंछ वाले मकाक बंदर कहाँ पाए जाते हैं? इसका सही जवाब होगा बी शांत घाटी में। अगला प्रश्न है, गुआम द्वीप पर किस देश का प्रशासनिक नियंत्रण है? इसका सही जवाब होगा अमेरिका। गरीबों की कथकली किस नृत्य को कहा जाता है? इसका सही जवाब होगा ओट्टनतुल्लन। निम्नलिखित में से किस वर्ष में बीएसएनएल की स्थापना हुई थी? इसका सही जवाब होगा 2000 में। अगला प्रश्न है, जर्मन साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए यानी काउंट बिस्मार्क। निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी शांत घाटी आंदोलन बाबा आमटे, ये गलत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से कौन एक आसियान का सदस्य नहीं है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी भारत। अगला प्रश्न है चौदह, भारत भारती के लेखक कौन हैं? इसका सही जवाब होगा मैथिली शरण गुप्त। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, धर्म की उन्नति के क्षेत्र में सराहनीय प्रयास हेतु कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? इसका सही जवाब होगा टेम्पल्टन पुरस्कार। अगला प्रश्न है, गोवा में स्थित मशहूर चर्च का नाम क्या है जहां सेंट फ्रांसिस जेवियर का पार्थिव शरीर रखा गया है और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में भी शामिल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, बोम जीसस का बासिलिका। क्वेश्चन नंबर सत्रह, कन्फ्यूशियस कौन था? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, एक चीनी दार्शनिक। अगला प्रश्न है, गोल्डन रॉक पैगोडा किस देश में स्थित है? सही जवाब होगा म्यांमार। अगला प्रश्न है, टेनिस में हार्ड कोर्ट वह कोर्ट होता है जिसकी सतह डैश से बनी होती है। सही जवाब होगा कंक्रीट। अगला प्रश्न है और अंतिम प्रश्न, तीसरी पीढ़ी की उस एंटी टैंक मिसाइल का नाम क्या है जिसका राजस्थान में डीआरडीओ द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? इसका सही जवाब होगा नाग। तो वीडियो कैसा लगा? इस वीडियो में इतना ही। अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हैं तो वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।